हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम डाल रहे हैं आधा कप बेसन। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चावल का आटा और नमक डाल लेंगे थोड़ा सा और एक चुटकी हम हल्दी पाउडर डाल लेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे, एक चुटकी से थोड़ी ज़्यादा है, और एक चुटकी हींग डाल लेंगे। तो हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है इस नाश्ते में। उसके बाद हम मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। तो ऐसे करके और चम्मच से अच्छे से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के इसको अच्छे से फेंट लेंगे ऐसे करके। तो पानी एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ रह जाएंगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डाल के और इसको अच्छे से एक गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। तो बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए इसमें। तो एक डेढ़ मिनट तक ऐसे ही बढ़िया सा फेंट लेंगे इसको, तो एकदम गुठलियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी और बढ़िया स्मूथ सा घोल बन जाएगा। तो ये आप देखिए, बिल्कुल ऐसा ही घोल हमें चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। तो ये बना के हमने तैयार कर दिया, इसे रेस्ट पे रख देते हैं और इतने में हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो गैस में हमने एक पैन रख दिया है, इसमें तीन चम्मच हम तेल डाल रहे हैं, मीडियम वाला चम्मच है ये। उसके बाद तेल गरम होने पे हम इसमें सरसों डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच, और आधी छोटी चम्मच ही जीरा डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें सौंफ डाल लेंगे और इसको थोड़ा चटकने देंगे, हल्का सा भून लेंगे। गैस को लो पे ही रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे। तो हल्का सा भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे, हो तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिए। तो हल्का सा हम कड़ी पत्ते को भी भून लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा मूंगफली को तोड़ के, तो ये फ्राई वाली मूंगफली जो आती हैं रोस्टेड वाली, वो, वो वाली हैं, तो हमने इसको छोटे-छोटे पीस कर दिए थे। तो दो चम्मच के करीब मूंगफली डाली है हमने और उसके बाद दो तीन हरी मिर्ची भी डाल देंगे और इनको भून लेंगे थोड़ा सा। उसके बाद हमने तीन से चार फली लहसुन की बारीक कट कर ली थी, तो उसको भी डाल देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेते हैं, अच्छी सी खुशबू आने तक, और थोड़ा कलर भी इनका चेंज हो जाए।
तो ये आप देखिए अच्छे से हमने भून लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हम ये काली मिर्ची का पाउडर डाल लेंगे और थोड़ा सा हल्दी डाल लेंगे और थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं, आधी छोटी चम्मच से कम है। उसके बाद इसे हल्का सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, ये जल जाएंगे। तो लो फ्लेम पे ही हम इसको थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए, और उसके बाद हमने ये दो तीन उबले हुए आलू को हाथ से ये तोड़ लिया था। तो ऐसे ही आलू हमें चाहिए, ग्रेट नहीं करना है इसमें आलू को। तो उसके बाद हम आलू को अच्छे से भून लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे इसमें। तो ऐसे ही मसलते हुए और बढ़िया सा इसे भून लेंगे। जितने अच्छे आलू हमारे भुने होंगे उतना ही टेस्टी हमारा नाश्ता बनेगा। तो ऐसे करके और बढ़िया सा भून लेते हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा हमने इसको मिक्स भी कर दिया है और अच्छे से भून भी गए हैं ये। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। तो नमक हमने उस बेसन के घोल में भी डाला है, इसलिए ध्यान से ही डालेंगे। और आधी छोटी चम्मच हम चाट मसाला इसमें डाल रहे हैं, थोड़ा धनिया की पत्तियां डाल रहे हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ऐसे करके और कुछ सेकंड के लिए इसे, तो गैस को इस टाइम पे हम मीडियम पे रखेंगे, मीडियम और लो के बीच में ही रखेंगे और अच्छे से भून लेते हैं इसको थोड़ी कुछ सेकंड के लिए। तो ये भून के बिल्कुल तैयार हो गए। तो हमने इसे ठंडा होने के लिए रख लिया है, थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो ये ठंडा हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के और इसकी ऐसे बना लेंगे, छोटी-छोटी नींबू के जैसे बना लेंगे इसको। तो ऐसे ही करके और गोल बना लेते हैं। तो एकदम आसानी से बन जाता है। तो ये आप देखिए बढ़िया सा बन गया है, ऐसे ही बना लेंगे सारी। तो ये सारी बना के हमने बॉल तैयार कर दिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, बेसन के घोल को चेक कर लेते हैं। तो बेसन भी हमारा बढ़िया सा सेट हो गया है। तो ये आप देखिए बढ़िया सा घोल, एकदम ज़्यादा पतला भी नहीं है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, एक चुटकी इसमें मीठा सोडा हम डाल रहे हैं। तो बिल्कुल एक चुटकी ही डाला है। और उसके बाद हम इसमें एक चम्मच गरम तेल डाल देंगे। इससे एकदम करारे और बढ़िया से बनेंगे हमारे जो ये नाश्ता है। तो ऐसे करके और थोड़ा इसे बढ़िया सा फेंट लेते हैं। तो एक मिनट के करीब हम इसको ऐसे ही फेंट लेंगे। तो एकदम बढ़िया सा मिक्स भी हो जाएगा, तेल भी और जो हमने सोडा डाला है वो भी बढ़िया सा मिक्स होना चाहिए। तो मिक्स हो गया है ये। उसके बाद जो बॉल हमने बनाई है आलू की, उसको इसमें डाल देंगे और ऐसे करके इसको बढ़िया सा कोट कर लेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे ही करके और अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो हाथ से ही हम इसको डालेंगे। तो ये आप देखिए हाथ से डाल के, आप चाहें तो इसे कांटे से या फिर चम्मच से भी डाल सकते हैं। तो हम हाथ से ही इसे डाल रहे हैं। तो एक एक करके ऐसे करके डाल लेंगे। उसके बाद हम थोड़ी देर के बाद इसे पलट लेंगे। तो ऐसे करके ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया एक साइड से। तो इसको बिल्कुल आराम से ही पलटेंगे और ऐसे ही उलट पलट करके दो चार बार और एकदम बढ़िया सा बना लेंगे इसको, जब तक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता। गैस को मीडियम पे ही रखेंगे, ज़्यादा तेज़ भी नहीं करेंगे और ज़्यादा कम भी नहीं करेंगे। और तेल भी शुरू में ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं, बिल्कुल मीडियम ही होना चाहिए। तो ऐसे ही उलट पलट करके और बढ़िया सी बना लेते हैं इसको। थोड़ी देर और बनने देंगे। तो ये आप देखिए अच्छा सा कलर आ गया है इसमें, एकदम बन के बढ़िया सा तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे और ऐसे ही करके सबको निकाल लिया है हमने। तो ये हमारा नाश्ता बनके एकदम तैयार हो गया है। तो वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो वो ज़रूर बताइएगा। तो ये आप देखिए, आप सॉस, चटनी या फिर चाय के शौकीन हैं तो बारिश के मौसम में चाय और ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। Thank you.